कॉलेज जडी सी पॉंच ये उनीसो पचमेज़ा में काइम हुआ था उस वकत राज़ोरी डिस्टिक्ट में भी कॉलेज नहीं होता था वहां से लोग यहां पर आतिती पढ़ने के लिए लेकर आज हमारा यह हाल है कि हमारा यह कॉलिज है मतलब हम लाइबर्री Oक भिरी है में फराम नहीं हो रही है कि वहरा हम चाहिए हो मिल नहीं रहा है हमारे यहां मतलब फ़र फ्रंग एरिया है यहां पर गाउं से ज़्यादा स्टूडेंट्स आते हैं मंडी हो गया सुर्म कोर्ट महेंडर से आते हैं सारे स्टूडेंट्स मतलब रिच फैमिली से नहीं है बहुत से स्टूडेंट्स जिनको मतलब अड्मिशन के लिए पैसा नहीं होता है तो वो बुक्स लेना चाहते हैं लाइबरी से जैसे हरे कॉलिज से मिलता है टाइम पे लेकिन हमारे इस कॉलिज में टाइम पे हमें महिया जो हमें बुक्स चाही होती है वो महिया नहीं की जाती यहां पे करीब 3000 के करीब स्टूडेंट यहां पे पढ़ते हैं हमारे कॉलिज में और 3000 स्टूडेंट के लिए यहां पे लाइबरेरी में बैठने की जगा भी नहीं है एक चोटा सा हाला जहां पे 10-15 कुरसियां लगी हुई हैं और वो भी उनकी खसता हालत है ना टाइम पे उनको सफाई की जाती है और ना उनको देखा जाता है आप खुद अंदाजा लगा सकते हो 3000 से जदा स्टूडेंट हैं यहां पे रेगुलर इहनो और मॉनो को मिला के तो यह बिल्कुल बहुत कम जगा है इंसुफिशन्ट स्पेर से स्टूडेंट के लिए कैरियर कॉंसलिंग सेल है जो उसके बारे में आपको बताना चाहते हूं कि हमने भी आज यह देखा है आज यह ऐसा सुना है तो हमारे यहां जितने भी स्टूडेंट है उनमें 90% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको इस स्टूडेंट के बारे में कुछ कोई भी नॉलेज निया है नॉलेज हो कि कैसे जब यहां से नॉलेज दी जा रही है तो कुछ तो ऐसे स्टूडेंट जो ग्रेजुशन भी करके गए हैं निफान लुन को भी बता चल रहा है कि यहां पर facto यहां प्र कैरीयर कॉंसीलनिंग को तो हम यह कहरें कि यह बुकूल सबसे पहले तो मेरी अपनी प्रिंसिपल सर्च से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारी इस जो लाइबरी रिया इसका जो हाल है वो बहतर किया जाए मतलब जैसे अलमारियो कि आप यहाँ पर आपने देखा होगा डीमिक लगी हुई है बुक्स भी जो हैं वो भी मतलब खराबी हो चुकी है उपर से पानी आ रहा है मतलब हमारा यही है कि जो बुक्स जैसे के लिए आई एस के लिए यहां हमारे जो अभी कॉलिज में जो बुक्स लगती है मतलब वो ही अगर हमें फराहम की जाएं हमरे लिए वही बहुत था लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है लेकिन हमारी प्रिंसिपल से यही गुजारिश रहेगी कि जो हमारी की मांग है इसको पूरा जल्द जल्द किया जाए